तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी की, जिसमें कि यहाँ पे एम्बार्कन हेडक्वार्टर चेन्नई से वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि एलडीसी, एमटीएस और टेलीक्लर्क के पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा कैसे आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा, सभी जानकारियां मैं आप लोग को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसमें जो नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो कि यहाँ पे एम्बार्कर हेडक्वार्टर चेन्नई से यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और नोटिफिकेशन की जानकारी के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप उस वीडियो देख लेंगे तो सभी आपको जानकारियाँ मिल जाएंगी। कितने वैकेंसी जारी की गई है, कितना क्वालिफिकेशन होगा, कैसे आपका सिलेक्शन कराया जाएगा, सभी जानकारियाँ आप लोगों को नोटिफिकेशन वाले वीडियो से मिल जाएगी और उस वीडियो का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप उस वीडियो को देख लेंगे। तो फॉर्म फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म की आवश्यकता होगी। तो एप्लीकेशन फॉर्म का जो पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहां से आप एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं, या तो हमारे ऑफिशियल वेबसाइट नौकरी न्यू डॉट इन पर जा कर के भी एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद इसके बाद आपको उसे प्रिंट आउट करवा लेना होगा और प्रिंट आउट करवाने के बाद कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना फोटोग्राफ चिपकाना होगा और उसे आपको अटेस्टेड करना होगा, यानी आपको फ़ोटो के ऊपर सिग्नेचर करना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें पोस्ट अप्लाइड फॉर, यानी आपको यहाँ पे पोस्ट नेम देना होगा, जिस भी पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं पोस्ट नेम देंगे। इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें नेम आपको फिलअप करने के लिए, तो यहाँ पे आपको अपना नेम देना होगा। इसके नीचे आपको दिया गया इसमें फादर नेम देने के लिए, तो यहाँ पे आप फादर नेम देंगे। और इसके नीचे आपको दिया गया इसमें मदर नेम देने के लिए, तो यहाँ पे आपको मदर नेम देना होगा। और इसके बाद आपको दिया गया इसमें डेट ऑफ बर्थ आपको देने के लिए, जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा अपना डेट ऑफ बर्थ फिलअप करेंगे। और इसके बाद आपको दिया गया इसमें एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से आपको अपना एज कैलकुलेट करना होगा और कैलकुलेट करने के बाद जितना भी आपका एज होगा यहाँ पे आपको अपना एज इसमें देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको देने के लिए, तो यहाँ पे आपको अपना क्वालिफिकेशन देना होगा, जो भी आपका क्वालिफिकेशन होगा। इसके बाद आपको अपना कैटेगरी देना होगा, जो आपकी कैटेगरी होगी कैटेगरी अपना देंगे। और इसके बाद आपको दिया गया इसमें कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस आपको देने के लिए, यानी जो आपका अस्थायी पता है, पत्राचार का पता है, उसे आपको फिलअप करना होगा। सबसे पहले आपको विलेज या मोहल्ला देना होगा, इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट और इसके बाद जो आपका पिन कोड होगा उसे आपको देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें परमानेंट एड्रेस आपको देने के लिए, यानी जो आपका अस्थायी पता होगा उसे आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना होगा। अगर आपका एड्रेस दोनों सेम होगा तो यहाँ पे आप दोनों में सेम एड्रेस फिलअप कर सकते हैं।
और एड्रेस को फिलअप करने के बाद इसके बाद नीचे आपको दिया गया यहाँ पे आपको डेट फिलअप करने के लिए जिस भी डेट में फॉर्म को फिलअप करते हैं यहाँ पे आपको इसमें डेट अपना लिख देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे प्लेस देना होगा, यानी जहाँ से आप फॉर्म फिलअप करते हैं वहाँ का प्लेस आपको देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर करना होगा, जो आपका सिग्नेचर होगा उसे आपको कर देना होगा। और इसमें जो आपका फॉर्म मिलने वाला है केवल यहाँ पे एक ही पेज में फॉर्म को दिया गया है। और इसके बाद बात करते हैं कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट कौन कौन से आपको लगाना होगा उसके लिए मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट का लिस्ट बनाया हुआ है और इस डॉक्यूमेंट लिस्ट का जो पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहाँ से आप इस डॉक्यूमेंट लिस्ट को आप डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा। तो इसमें जो आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा सबसे पहले आपको अपना बर्थ सर्टिफिकेट लगाना होगा, यानी आपको अपना जन्म प्रमाण पत्र लगाना होगा। अगर बना होगा तो उसे आप लगा सकते हैं, नहीं बना होगा उसके स्थान पे आपका जो टेंथ का मार्कशीट या सर्टिफिकेट होगा जिसपे कि आपका डेट ऑफ बर्थ दिया होगा उसे आप लगा सकते हैं। इसके बाद आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन लगाना होगा, जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे उसके अनुसार आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन अपना देना होगा। अगर आप इसमें एम टी एस के लिए अप्लाई करेंगे तो टेंथ ही आपको लगाना होगा, एल डी सी के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पे टेंथ और ट्वेल्थ दोनों का आपको मार्कशीट और सर्टिफिकेट लगाना होगा। इसके बाद आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट लगाना होगा, जो कि यहाँ पे केवल ई डब्ल्यू एस के लिए, क्योंकि यहाँ पे जो वैकेंसी इसमें जारी की गई है केवल यहाँ पे जनरल और ई डब्ल्यू एस के लिए है। अगर आप इसमें एस सी, एस टी या ओ बी सी कैंडिडेट होंगे, फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो आप फिलअप कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे जनरल में अप्लाई करना होगा। अगर आप इसमें जनरल में अप्लाई करेंगे तो आपको अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट है उसे आपको नहीं लगाना होगा और इसमें आपको एज में कोई भी छूट नहीं दिया जाएगा। लेकिन आप फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद आपको दो एक्स्ट्रा फोटो आपको देना होगा, जो कि आप एप्लीकेशन फॉर्म के साथ स्टेपल करके सेंड करेंगे। और इसके बाद आपको दो सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व देना होगा, यानी आपको इन्वॉल्व लेना होगा, उस पर केवल आपको अपना एड्रेस लिखना होगा और उस पर कम से कम आपको पाँच रुपये का डाक टिकट लगाना होगा। दोनों पे आपको पाँच पाँच रुपये का डाक टिकट लगाना होगा। इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे अगर आप फिजिकल हैंडीकेप के कैंडिडेट होंगे तो जो आपका फिजिकल हैंडीकेप का सर्टिफिकेट होगा उसे आपको लगाना होगा। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे डिस्चार्ज सर्टिफिकेट है, जो कि यहाँ पे केवल एस एम कैंडिडेट के लिए, यानी आप भूतपूर्व सैनिक हैं और फॉर्म को फिलअप करते हैं तो जो आपका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट होगा उसे आपको लगाना होगा। और इसमें जो भी आप डॉक्यूमेंट लगाएंगे सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड, यानी आपको यहाँ पे सभी डॉक्यूमेंट पे सिग्नेचर करना होगा। अपना सिग्नेचर करेंगे, जैसे आप सिग्नेचर करेंगे जो आपका डॉक्यूमेंट है सेल्फ अटेस्टेड हो जाएगा। और इसके बाद नीचे मैंने यहाँ पे पोस्टल एड्रेस भी दिया हुआ है, किस एड्रेस पे आपको सेंड करना होगा, जो सेंटर का एड्रेस है, एड्रेस आपको इसी में नीचे मिल जाएगा, इसी एड्रेस पे आपको फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। और इसके बाद आपको यहाँ पे जो सेंड करना होगा केवल आप इसमें ऑर्डर नहीं पोस्ट करेंगे, यानी आपको साधारण पोस्ट करना होगा। और इसमें जो लास्ट डेट है फॉर्म को फिलअप करके सेंड करने के लिए तेईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। और कुछ फ्रेंड्स यहाँ पे बाद में comment भी करते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म का लास्ट डेट कौन सा है। तो मैंने यहाँ पे सभी जानकारियाँ मैं दे देता हूँ, इसलिए मैं आप लोगों को बार बार बोलूँगा कि आप वीडियो को कंप्लीट देखें। तो इसलिए आप वीडियो को कंप्लीट देखकर ही इसके बाद आप comment करें, क्योंकि वीडियो में सभी जानकारियाँ मैं दे देता हूँ। और इसके बाद बात करते हैं इनवलप के ऊपर आपको एड्रेस को कैसे लिखना होगा। तो इसमें जो आपको इनवलप लेना होगा, कम से कम आप यहाँ पे तीन इनवलप आपको लेना होगा। सबसे पहले आपको एक बड़ा इनवलप लेना होगा जिसमें कि आप सभी डॉक्यूमेंट डाल करके सेंड करेंगे। और इसके बाद दो आपको छोटा इनवलप लेना होगा जिसपे कि केवल आपको अपना एड्रेस यानी आपको सेल्फ एड्रेस जो इनवलप देना है उस पर आपको अपना एड्रेस आपको लिखना होगा। तो जो आपका बड़ा इनवलप होगा उसके ऊपर आपको लिखना होगा application for the post of, और इसके बाद आपको पोस्ट नेम देना होगा। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है सफाई वाला, जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं यहाँ पे आपको पोस्ट नेम देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको टू लिखना होगा और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपका जो सेंटर का एड्रेस होगा उसे आपको यहाँ पे लिखना होगा। और इसके बाद इसके नेक्स्ट में यहाँ पे आपको आना होगा और यहाँ पे आपको फ्रॉम लिखना होगा और इसके बाद जो आपका होम एड्रेस होगा उसे आपको यहाँ पे लिखना होगा। कंप्लीट यहाँ पे आपको एड्रेस आपको अपना देना होगा, जो आपका एनवलप होगा उसके ऊपर ऐसे आपको एड्रेस को लिखना होगा। और इसके बाद जो आपका दो छोटा एनवलप होगा उसके ऊपर आपको जो लिखना होगा केवल आपको यहाँ पे टू लिखना होगा और इसके बाद नीचे जो आपका एड्रेस होगा उसे आपको यहाँ पे लिखना होगा। लिखने के बाद यहाँ पे आपको कम से कम पाँच पाँच रुपये का दो आपको डाक टिकट लगाना होगा, जो कि दोनों पे आप पाँच पाँच रुपये का डाक टिकट लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको दो अलग अलग यहाँ पे आपको सेल्फ एड्रेस इन्वलप आपको देना होगा। और इसके बाद बड़े वाले इन्वलप में सभी डॉक्यूमेंट लगा करके इसके बाद आपको सेंड कर देना होगा। और इसमें आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए कोई भी एक्स्ट्रा फीस नहीं देना होगा, केवल आपको सेंड करने के लिए जो फीस देना होगा डाक में वही केवल आपको इसमें फीस देना होगा। अदर कोई जानकारी चाहिए तो आप नीचे comment से comment कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको जानकारी दे दूंगा। अदर इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे वेबसाइट पर भी जा सकते हैं, नौकरी न्यू डॉट इन पर जा करके अधिक जानकारी के लिए रीड कर सकते हैं। और अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।